हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका मेरे चैनल ट्राइन्यू एवरी डे में आज मैं आपको बताने जा रही हूँ ग्रीन लेडी ग्रीन लेडी कैसे बनता है? ये मैं आज आपको बता रही हूँ ये गड्मी के मौसम में पिये जाता है, ये काफी ठंडा होता है और हमें गड्मी से रहा देता है, ग्रीन लेडी बनाने में ज्यादा समय नहीं लगता है और ये बहुत असानी से बन जाता है, इसका हर चीज हमारे गड्में मौझूद रहता है ग्रीन लेडी बनाने के लिए जो हमें समगरी चाहिए वो है अगर हमें दो गिलास गिनी डेडी बनाना है तो उसके लिए हमें चार चम्मच खस सिरफ चाहिए चार बड़ा चम्मच और एक बड़ा चम्मच हमें निम्बू का जूस चाहिए एक बड़ा गिलास हमें चाहिए लेमेंडा और सजावट के लिए हमें दो निम्बू का स्लाइस चाहिए दो स्लाइस निम्बू का और बड़ चाहिए और वन पिंच एक चुटकी हमें नमक चाहिए ये सारी समगरियां मिला करके हम खस का गिरिल लेटी हम बनाएंगे इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम इसमें हम दो चम मच आड़ीस प्लास में भी दो चम मच हम खस सिरब डालेंगे और इसमें आधा चम मच इसमें और आधा चम मच इसमें हम निम्बू का जूस डालेंगे थोरा सा नमक और इसमें भी हम थोरा सा नमक वन पिंच डालेंगे और फिर इसे हम अच्छे तरह से मिलाएंगे जब यह अच्छी तरह से मिल जाए तो उसके बाद हम इसमें आइसक्यू डालेंगे दोनों में जब यह मिल जाए तो इसमें हम यह जो लेमेंडा है इसे डालेंगे उसके बाद अच्छी तरह से फिर से हम इसे मिलाएंगे बस दो यह चार बार हमें इस तरह से मिलाना है दोनों को ताकि अच्छी तरह से मिल जाए तयार हुने के पाद आप इस तरह से लेमन से गार्निस कर देजिए देखिए ये काफी खुबसूरत लग रहा है और गर्मी के दिन में लोग इसे पीना काफी पसंद करते हैं और ये टेस्टी भी होता है, मीठा भी होता है, गर्मी से हमें राहत भी देता है अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा, तो हमारे वीडियो को लाइक करें आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इसे अपने दोस्तों में सेर भी कीजिए हमें कोमेंट के जड़ी लिखकर बताईए कि आपको ये कैसा लगा अगर आपका कोई सुझाओ हो तो आप वो भी हमें लिखकर बताईए अगर आप कुछ नया सिखना चाहते हैं तो आप वो भी लिख सकते हैं हम आपके फर्माइज को जल से जल पूरा करेंगे